सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का आज के इस वीडियो में स्वागत है। भाइयों बहनों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल से अगर ना जुड़े हों तो सब्सक्राइब कर लेना। आज आप सब भाई बहनों से पूछना चाहेंगे कि किन किन बहनों का पहले का भी पैसा बकाया है और कितने कितने माहों का, उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। साथ ही साथ पिछले महीने यानी दिसंबर महीना पूरा हो चुका है, जनवरी चल रहा है, तो पिछले महीने दिसंबर का भी पैसा अभी तक किन किन बहनों का कहां कहां किन किन राज्यों में नहीं पहुंचा है वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ताकि ये वीडियो जब भी वायरल हो तो उसमें देखें और पैसा जल्द से जल्द भुगतान किया जाए। आंगनबाड़ी बहनों का पिछले महीने का पैसा अगर देखा जाए तो अब वो भुगतान प्रथम सप्ताह में हो जाना चाहिए। आज छह तारीख हो गई है और पैसे का खातों में ना लगना काफी दुखदायक है। मैं चाहता हूं इस बारे में आप सब बहनें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें ताकि मानदेय जल्द से जल्द निदेशालय से लगाया जाए। तो आप सब बहनें भी मांग करें, ऑल इंडिया भी मांग करता है अपने मानदेय के लिए। तो दिसंबर महीने के मानदेय पर जल्द से जल्द विचार हो, यूपी में भी और एमपी में भी, साथ ही साथ बिहार में भी, राजस्थान में भी, जहां से भी वीडियो भाई बहन देख रहे हैं सभी अपने अपने राज्य का नाम और अपना नाम लिखें और मानदेय जिसका जितना बकाया है वो भी लिखें, ताकि यह भी सच्चाई तो पता चले। बहुत सी बहनों का दो दो तीन तीन चार चार महीने का भी बकाया होगा, तो वो पैसा भी जानकारी स्वरूप आपको लिखना है। साथ ही पिछले महीने का जो दिसंबर हो चुका है, आपने काम किया, वो पैसा भी आग्रह करिए कि जल्द से जल्द खातों में बहनों के निदेशालय से लगा दिया जाए। अब बढ़ते हैं आगे जानकारियों की तरफ। देखिएगा, बिहार में अगर पैसे की बात करें तो अररिया जिले का ये रानीगंज परियोजना का एक किसी बहन का आपको अकाउंट दिखा रहे हैं, सेविका बहन है, इनका पैसा तो अक्टूबर का ही नहीं आया है। अक्टूबर का, नवंबर का, दिसंबर का, तीन तीन महीनों का इन बेचारी बहन का बिहार में पैसा बकाया है। इसलिए मैं कह रहा हूं, बिहार हो चाहे यूपी हो चाहे एमपी हो चाहे राजस्थान हो चाहे अन्य अन्य राज्य हो, झारखंड हो गया, बहुत से राज्य हो गए, जहां कहीं भी मेरे कहने का मतलब है पैसा नहीं पहुंचा है, तो वो पैसों के भुगतान को लेकर के आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय और अपनी समस्या, अपनी जो है मांग को जरूर लिखें। इधर बात करते हैं अगली एक मैसेज के बारे में। सो भैया, हमारे यहां दो महीने से वेतन नहीं आ रहा है और ये जिला इनका ग्वालियर है। तो ग्वालियर जिला यानी मध्य प्रदेश राज्य की बात हो रही है। तो रज, जो है यहां पर उन्होंने बहन ने कहा है ग्वालियर जिले से कि रजिस्टर भी हम लोग अपने वेतन से ही खरीदते हैं और हमें कोई भी रजिस्टर खरीदने के लिए पैसा तक नहीं दिया जाता है। बताओ, जो काम विभाग विभागीय कार्यों के लिए कराता है उन रजिस्टरों के खर्चे का पैसा भी बहनें अपनी ही जेब से भर रही हैं, वो भी ऐसे सिचुएशन में जब दो दो महीने से उनको वहां पर पैसा ही ना दिया गया हो। आप देख सकते हैं ये मध्य प्रदेश से बहन है। आगे दिखाते हैं, ये है कुसुमलता बहन, जौनपुर से आती हैं। इन्होंने लिखा, सुधांशु भैया नमस्ते, कुसुमलता वर्मा और जौनपुर से हैं। 2021 में रिचार्ज का पैसा आया था, दिसंबर के लास्ट में, वो भी उसके बाद से नहीं आया और वो भी 1200 ही आया था। तो 2021 में दिसंबर लास्ट में कुसुमलता बहन ने कहा कि जौनपुर में उनके वहां 1200 मात्र आए थे दिसंबर के लास्ट में, वो भी 2021 में। अब 2022 में यानी उनका कहने का मतलब नहीं आया और आपने देखा कि 22 में मात्र जो कुछ ही महीनों के पैसों, चार महीनों के पैसों के बारे में बात हुई थी, अप्रैल से शायद जुलाई तक के लिए, और उसके बाद फिर जो अगस्त जो है 2022 से फिर आपका जुलाई 2023 तक के लिए वो सालाना के हिसाब से 2000 आने के लिए बोला गया। वीडियो मैंने कल दे दिया है, जिन्होंने ना देखा हो वो देख ले, तो उसके बारे में आप देख सकते हैं मोबाइल डाटा प्लान के बारे में। तो ये भी दिक्कतें हैं, मैंने इसके बारे में जानकारी मांगी थी, केवल एक बहन ने व्हाट्सएप की है, बाकी हो सकता है उस वीडियो में नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय उन्होंने दी हो। इसीलिए मैं कहता हूं आप सब बहनें अपनी अपनी राय, अपनी अपनी जानकारी, समस्याओं को जरूर अवगत कराया करें। इधर देखते हैं बहनों अगली जानकारी पर, तो यूपी में भी निदेशालय से आग्रह है कि बहनों का जो मानदेय है वो अब जल्द से जल्द उनके खातों में लगा दिया जाए, ताकि बहनें अपने पैसों से जो भी उनके घर में जो भी दिक्कतें हैं या जो भी जरूरतें हैं उनको वो अपना पूरा कर पाएं। इधर बात करते हैं किराए के भवन में चल रहा सीडीपीओ कार्यालय। आप देख रहे हैं कि हमारे विभागीय अधिकारियों के कार्यालय भी कैसे चल रहे हैं, किराए पर चल रहे हैं। बताओ, हमारे विभाग में और हमारी सरकार इतना ध्यान नहीं दे रही है कि जो कार्यालय है सीडीपीओ जैसे, उनको तो कम से कम सरकारी भवन बनवा लो, उनके लिए तो खुद के भवन बनवा लो। आंगनबाड़ी केंद्र तो आपके हजारों की तादाद में किराए पर चल रहे हैं। अब सोचो यहां पर सीडीपीओ कार्यालय भी किराए पर चल रहे हैं। लिखा है तारुन से यह जानकारी, बच्चे और महिलाओं को कुपोषण से मुक्त रखने के लिए बाल विकास पुष्टाहार विभाग द्वारा संचालित बाल विकास परियोजना कार्यालय को करीब 25 वर्ष बाद भी अपना भवन नसीब नहीं हुआ है। ब्लॉक परिसर में अधिकारियों के निवास के लिए बने टाइप टू आवास में किराए पर चल रहा है। कार्यवाहक बाल विकास परियोजना अधिकारी ने उम्मीद जताई कि आगामी वर्ष में उन्हें अपना कार्यालय भवन नसीब हो सकता है। इसके लिए जमीन का प्रस्ताव एसडीएम के माध्यम से विभाग को भेज दिया गया है। ब्लॉक क्षेत्र में 221 आंगनबाड़ी केंद्र हैं, इनमें से एक सौ बयासी मुख्य और उनतालीस मिनी आंगनबाड़ी केंद्र हैं। जब कार्यालय किराए के भवन में चल रहा है तो आंगनबाड़ी केंद्रों को अपना भवन नसीब होना दूर की बात है। वही बात सही है ना, जब राजा ही आप समझ लो कि बेचारा जो है कुटिया में रह रहा है तो प्रजा महलों में कैसे रह लेगी। तो वही चीजें हैं, जब खुद का जो विभागीय अधिकारी है वो जब किराए के भवन में रह रहा है तो वहां पर आने वाले इतने सैकड़ों की तादाद में आंगनबाड़ी केंद्रों को कैसे उनका भवन नसीब होगा। वहां पर तो अधिकारी कहेंगे भैया हमें खुद का सरकारी भवन नसीब नहीं है, हम खुद किराए पर चल रहे हैं। तो आप समझ सकते हो वहां के आंगनबाड़ी केंद्रों की दशा क्या होगी, इस बारे में समझ सकते हैं आप लोग। इधर लिखा है तो आंगनबाड़ी केंद्रों को अपना भवन कैसे नसीब होगा, तो वो तो बहुत दूर की बात है। महज 24 आंगनबाड़ी केंद्रों को अपना भवन वहां पर जो है मिला है, जबकि 32 आंगनबाड़ी केंद्र किराए के कमरे में चलाए जा रहे हैं। इसके अलावा अन्य केंद्र बेसिक शिक्षा विभाग के रहमो करम पर उन्हीं जो है के जो है कमरों में चल रहे हैं, वो भी किराए पर ही समझ लो रहमो करम पर चल रहे हैं।
अब कभी-कभी ऐसे ही केंद्रों पर बहनों को दिक्कतें आती हैं। प्राइमरी के टीचर कहते हैं अपना सामान उठाओ और यहां से निकलो, अपना लुट कुट लो, भाग जाओ, ऐसे करके बाहर कर देते हैं। कभी कहते हैं पेड़ के नीचे पड़ाओ, कमरा खाली नहीं है, यहां से अपना सामान हटाओ और बाहर निकाल के फेंक देते हैं। ऐसी भी दिक्कतें आती हैं जगह जगह से बहनों की। बहनें इसके लिए विभाग से कहती हैं तो विभाग बस एक कान से सुनता है, दूसरे से निकाल देता है। ऐसी सिचुएशनें भी जगह जगह से आती हैं। मैं केवल इसी परियोजना की बात नहीं कर रहा, पूरे यूपी की कर रहा हूं और बहुत से स्टेट की कर रहा हूं। हर जगह से बहनें ऐसी समस्याओं के बारे में बताती हैं। तो ये वही दिक्कतें हैं कि खुद के भवन ना होने के चलते कभी प्राथमिक वाले विद्यालयों में उनके रहमो करम पर विभाग चला रहा है, कभी जो है किराए पर खरीद करके चला रहा है। ऐसे करके हमारा डगमग डगमग जो है हमारा बाल विकास विभाग चल रहा है। और इसी का रोना है कि यहां पर बहनों की दशा दुर्दशा में ही बनी रहती है। कभी वो अपने किसी चीज को केंद्र पर अच्छे से रख नहीं पाती, ना ही कोई मेंटेनेंस अच्छा करवा पाती है, क्योंकि दूसरे के जो है कमरों में क्या करवाएंगी। और इसीलिए विभाग को भी यह सस्ता पड़ जाता है। जब भी कोई संसाधन देने की बात हो, कोई भी चीजें देने की बात हो, तो प्राथमिक विद्यालय के प्रांगण वाले केंद्र चुने जाते हैं या फिर खुद के जो भवन में चल रहे हैं उनको चुना जाता है। बेचारे जो किराए पर चल रहे हैं वो ऐसी चीजों से आने वाले लाभों से वंचित रह जाते हैं। विभाग को भी मौका मिलता है कि जब खुद का भवन ही नहीं है तो रंगो रोगन का काम, रंगाई पुताई, दुनियादारी का ये सामान वामान वहां पर क्यों भेजेंगे, दूसरे के भवन में रखेंगे तो ठीक नहीं रहेगा, ऐसे करके उनको भी मौका मिल जाता। तो ये चीजें गलत हैं। मेरे कहने का मतलब है शिक्षा प्रथम जो है यानी दृष्टि पर दृष्टिया होनी चाहिए, यानी उसका इंतजाम होना चाहिए। यानी ये प्राथमिकी है हमारे विभाग की, सरकार की, जिम्मेदार लोगों की, सबकी, हम सबकी है कि यहां पर शिक्षा के जो मंदिर हैं, जो स्कूल हैं, कम से कम इनको तो बनवा लो, वो भी 3 से 6 वर्ष के बच्चों के लिए बताओ अच्छे सिचुएशन के तौर पर जो चीजें बनाई नहीं जा रही, जबकि 3 से 6 वर्ष में विकास बहुत ही तेजी से होता है, भाषा का हो चाहे शारीरिक हो, हर तरह से विकास तेज होता है। तो इनको तो वो माहौल देना बहुत ही जरूरी है। तो समझ रहे हैं ना, बड़ा बच्चा तो दूसरे दूसरे हिसाब से भी सीख लेगा क्योंकि वो तब तक बहुत कुछ सीख चुका होता है, लेकिन ये मासूम बच्चे ये बहुत कुछ सीखते हैं, तो इनके लिए इनके अकॉर्डिंग का जो माहौल देना ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो इस बारे में हमारे खुद के आंगनबाड़ी केंद्र ना होना एक बहुत बड़ी कमी है। तो ये अगर कमी दूर हो जाए तो और चार चांद लग जाएं, लेकिन इस बारे में विभाग क्या संज्ञान लेता है, क्या कार्रवाई करता है, ये तो साल पर साल बीतते जा रहे हैं और होने वाली जो छोटी मोटी कार्रवाइयां हैं उनसे आप आभास लगा सकते हैं। इधर बात करते हैं, बताया जा रहा है कि बेसिक शिक्षा विभाग के रहमो करम पर उन्हीं के कमरों में जो चल रहे हैं और परियोजना का शुभारंभ वर्ष 2004 में हुआ है। इसी ब्लॉक से परिसर में आवासीय भवन में मासिक किराया 850 रुपए की अदायगी कर कार्यालय को चलाया जा रहा है। बताओ 850 रुपए में परियोजना कार्यालय की मासिक अदायगी चल रही, बताओ आज के दौर में कहीं मिलेगा 850 में?
ना नियम में संशोधन, ना कानून में, कुछ में नहीं, सब ऐसे ही सब धक्का प्लेट चल रहा है। बताओ कैसे काम चलेगा? खुद के भवन बनवा लो, अच्छा रहेगा। और साल पर साल लेटर आते हैं भवन बनाने को लेकर के, उनकी चेकिंग तक ढंग से नहीं हो पाती, कितने बने कितने नहीं बने, पता चलता है बाद में सालों साल पहले इसके लिए बजट आया था, सब हुआ था, केंद्र अधूरा पड़ा है। भाई क्यों पड़ा है? जिम्मेदार कहाँ गए जो निरीक्षण करने आए थे, जिन पर जिम्मेदारियां थी, जिन्होंने किया होगा, क्या किया होगा, कैसे किया होगा, क्यों इतने साल बीत गए, काम नहीं हुआ? ये सिचुएशन है, हर जगह का यही मैटर रहता है। अब देखिए अगली जानकारी, ये आपका प्रखंड गणना कार्यालय मेजरगंज पड़ता है। यहां पर एक लेटर था प्रखंड विकास पदाधिकारी का, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी प्रखंड में जो है मेजरगंज के लिए। इसमें लिखा गया था कि बिहार जाति आधारित गणना, कौन सी? बिहार का मैटर है, बिहार जाति आधारित गणना 2022 की गणना कार्य के लिए सभी आंगनबाड़ी सेविका को प्रशिक्षण में भाग लेने के संबंध में। एक तरफ सरकार विभाग कहती है कि बहनों से गैर विभागीय कार्य न कराया जाए, ऐसा केवल यूपी में ही नहीं कहा जा रहा कि गैर विभागीय कार्य न कराया जाए, बिहार में भी कहा जा रहा है कि गैर विभागीय कार्य न कराया जाए। मैं आपको किसी वीडियो में लेटर भी दिखा दूंगा, बिहार से भी लेटर आया था कि बिहार में भी आंगनबाड़ी बहनों से गैर विभागीय कार्य ना कराया जाए। फिर भी आप देखिएगा यहां पर ये प्रशिक्षण वाले कार्यों में बहनों को घसीटा जा रहा है। लिखा है कि संबंध में कहना है, बिहार जाति आधारित गणना 2022 की गणना कार्य के लिए प्रखंड स्तर पर प्रशिक्षण कार्यक्रम पंचायतवतवा एवं तिथिवार निर्धारित है और आंगनबाड़ी सेविका को गणना सहायक नियुक्त किया गया है। प्रशिक्षण कार्यक्रम में सभी पंचायत के आंगनबाड़ी सेविका को अपने स्तर पर उक्त प्रशिक्षण में उपस्थिति दर्ज करने के लिए निर्देशित करें। तो यहां पर डुमरी कला तमाम तमाम जगह परियोजना के पंचायतों के नाम दिए हैं, समय वही उनका सब दिया है, तारीखें उनतीस तीस की थी तो ये सब हो चुका है क्योंकि अब तो जो है छह जनवरी हो चुकी है, पिछले महीने दिसंबर की तारीखें लगी थी। तो सोचिए ऐसे कामों में बहनों को उलझाया जा रहा है। आगे चलते हैं और इस वाली जानकारी को किसने भेजा था? किरण यादव बहन ने, सीतामढ़ी से आती है। अब एक समस्या और देखिए, इन्होंने लिखा सर जी पोषण ट्रैकर पे गर्भवती गलती से डिलीट करने के लिए उसको मृत्यु ऑप्शन पर जाकर के पोषण ट्रैकर ऐप के द्वारा डिलीट हो गया है। भाई अपने मन से थोड़ी हो जाएगा, आपने जिंदा गर्भवती महिला को डेथ दिखा करके उसको डिलीट किया है तो गलती आपकी है। ये गलती से आप नहीं कहेंगे कि गलती से ये डिलीट हो गया है, आपने गलती की है ये कहिए, ना कि ये कि गलती से ऐसा हो गया है। भाई अब आप सोचो, इन्होंने लिखा है कि जो गर्भवती लाभार्थी को डिलीट जो है करने के लिए उसको मृत्यु ऑप्शन पर जाकर के फिर पोषण ट्रैकर ऐप के द्वारा डिलीट हो गया है। तो भाई क्यों हो गया है? आपको पता है उसकी डेथ नहीं हुई तो फिर क्यों उसमें जाकर के आपने उसको डिलीट किया? डिलीट करने के और भी ऑप्शन थे। अभी परेशान ना हो कोई भी लोग। देखो अब इन्होंने तो गलती की है, अब आपको अपनी बाल विकास परियोजना कार्यालय से जो भी सुधार है वो करवाएं, क्योंकि स्वयं से आप कुछ नहीं कर सकते। पहले कुछ सुझाव लेते तो ज्यादा बेटर था। हम बाकी सब बहनों को कहना चाहेंगे जिनको भी लाभार्थी डिलीट करवाने हैं उनके लिए हम एक वीडियो ले आएंगे और स्पेशल वीडियो थंबनेल के साथ रहेगा।
फॉर्मेट भी आपको दिखा देंगे कैसे आपको क्या भरना है, फिर परियोजना में दे देना है, अपने अपने जिन जिन लाभार्थियों को आपको डिलीट करवाना है। तो डिलीट करवाने के लिए लाभार्थियों के लिए एक प्रारूप भी आपको दे देंगे हम, अगले वीडियो में शाम को ही हम शामिल कर लेंगे। बस तो शाम का वीडियो सभी लोगों को देखना है, हर हाल में भी देखना है, इसका भी आप लोग ध्यान रखना। अब देखो बिहार सरकार के लेटर की चलो हम बात कर ही लेते हैं। किरण यादव बहन सीतामढ़ी से इन्होंने लेटर भेज दिया था, 9 जून 2022 को लेटर बिहार सरकार में यह निकला था। बिहार की सभी आंगनबाड़ी बहनें ध्यान से देखें और सभी राज्यों की भी देखें कि मुख्य सचिव बिहार पटना ने यह लेटर सभी अपर मुख्य सचिव को, प्रधान सचिव को, सचिव को, प्रमंडलीय आयुक्तों को, सभी जिला पदाधिकारियों को, सबको भेजा था कि समेकित बाल विकास सेवा योजना के अंतर्गत कार्य करने वाले जो कार्मिक हैं इनको अन्य किसी विभाग के कार्यों में प्रतिनियुक्त नहीं करने के संबंध में, यानी अन्य किसी भी गैर विभागीय कार्यों की ड्यूटी में उनको ना लगाया जाए। साफ शब्दों में बिहार में यह लिखा गया था कि आईसीडीएस कार्यक्रम के सफल संचालन में आंगनबाड़ी केंद्र की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। आंगनबाड़ी केंद्र के माध्यम से निबंधित गर्भवती धात्री माताओं, किशोरी बालिकाओं और जीरो से छह वर्ष के उम्र के बच्चों को स्कूल पूर्व शिक्षा, पूरक पोषाहार, स्वास्थ्य जांच और यहां पर आप देखिएगा टीकाकरण तथा स्वास्थ्य सेवाएं, पोषण शिक्षा संदर्भन सेवाएं आदि प्रदान की जाती है। इस सेवा में किसी भी प्रकार की कमी से बच्चे, महिलाएं के स्वास्थ्य एवं अन्य महत्वपूर्ण मापदंडों पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। राज्य में आंगनबाड़ी केंद्र पर सफल संचालन अनुश्रवण के लिए समेकित बाल विकास सेवा योजना के अंतर्गत जो भी पदाधिकारी हैं, महिला पर्यवेक्षिकाएं हैं, बाल विकास पदाधिकारी हैं, सेविका सहायिका, इनकी अहम भूमिका रहती है। तो यह प्राय देखने में आ रहा है कि विभाग में जो है कर्मचारी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को अन्य विभाग से संबंधित कार्यों में भी प्रतिनियुक्त किया गया, नहीं लगा दिया गया है, जिससे बाल विकास सेवाओं की जो योजना है उनके सतत अनुश्रवण का कार्यान्वयन जो है वो बाधित हो रहा है। अतः समेकित बाल विकास सेवाओं के अंतर्गत संचालन में निर्देश दिए गए हैं कि इस योजना के अंतर्गत कार्य करने वाले प्रोग्राम पदाधिकारी और सीडीपीओ, सुपरवाइजर, आंगनबाड़ी सहायिका, इन सबको जो है योजना कार्यक्रम में आवंटित कार्यों के अतिरिक्त किसी अन्य कार्य में ना लगाया जाए। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को स्वास्थ्य से संबंधित ऐसे कार्य में लगाया जा सकेगा जो समेकित बाल विकास योजना से संबंधित हो और उन्हें अपना केंद्र छोड़ करके अन्य कहीं जाने की आवश्यकता ना हो। तो केंद्र पर होना चाहिए और जो उनसे जुड़े भी होने चाहिए उनकी योजनाओं से, तब तो ठीक है, अन्यथा नहीं। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को राष्ट्रीय महत्व के कार्यक्रम जैसे पल्स पोलियो के कार्य में लगाया जा सकेगा, परंतु उसके द्वारा यह कार्य आंगनबाड़ी केंद्र में ही किया जाएगा, अर्थात केंद्र संचालन की अवधि में ये अपने केंद्र पर उपस्थित रहेंगे, बाकी दौड़ भाग वाला टाइप का न कराएं, ऐसा भी इसमें है। अनुरोध ये सब दिए गए हैं। अब बाकी इनका पालन तो हो नहीं रहा जमीनी स्तर पर, तो महज बस लेटर निकल जाते हैं लेकिन पालन नहीं होता। इधर बात करते हैं पुष्टाहार उत्पादन इकाई में इसी महीने से जो है होगा भोजन, यानी पुष्टाहार उत्पादन इकाई में इसी महीने से बनेगा भोजन। तो एक ये मैटर आया था जो कि लच्छीपुर से है। लच्छीपुर और नौतनवा जो ब्लॉक है 528 आंगनबाड़ी केंद्र के जरिए जरूरतमंदों को पहुंचाया जाएगा वहां पर राशन। इस तरह से ये चीजें आई हैं। प्रतिदिन बनाए न्यूनतम 100 आयुष्मान कार्ड, इस पर भी फोकस हुआ।
सीडीओ ने पुष्टाहार उत्पादन इकाई का निरीक्षण भी किया, केंद्रों की स्थिति पर एक नजर भी डाली गई। तो सब वही पर पूरा खाका आया है। तो भाई उत्पादन इकाइयां लगी हैं, धीरे धीरे करके वो पहुंचाया जाएगा। इसी महीने अगले महीने जब हो, जब आना शुरू हो जाए तो खुद ही पता चल जाएगा। हर जगह हर क्षेत्र से बहनें हैं तो परेशान किसी को नहीं होना है। मैटर को भेजा था किरण बहन ने, महाराजगंज से आती हैं। और देखें अगर तो हम बात करते हैं सुदामा बहन की, सुल्तानपुर से है कि प्रशासन को नहीं है मासूम जिंदगियों की परवाह। तो आप देख रहे हैं ये सुल्तानपुर का मैटर है, भीषण सर्दी हो रही है, काफी जगह आंगनबाड़ी केंद्रों की छुट्टी को लेकर के लेटर जिलों के जिम्मेदार अधिकारी नहीं निकाल रहे हैं। वो पता नहीं कहां किन ख्यालों में सोए हैं और आंगनबाड़ी के मासूम बच्चों पर किसी का फोकस ही नहीं है। अब इस बारे में सोचना चाहिए और छुट्टियां अगर नहीं है तो निकालनी चाहिए। इधर गाजीपुर से अगर आप देखें तो जिला कार्यक्रम अधिकारी का एक लेटर आया था जो कि पोषण ट्रैकर पर जो आधारित सत्यापन है लाभार्थियों का, उससे जुड़ा हुआ मैटर था और इसके बारे में चीजें आई थी। जो भी उनका डीआई के अनुसार वेरीफाइड बच्चे हैं, पोषण ट्रैकर पर जो वेरीफाई है, वही सब पूरा आंकड़ा दिया गया और जिसमें जो फेरबदल होते हैं उनको दुरुस्त करो, इसके बारे में बताया गया है। तो ये सब मैटर काफी पहले से भी है, तीन जनवरी का ये उनका लेटर है तो इसको ध्यान देना। आंगनबाड़ी केंद्रों को समय से दे खाद्यान्न, इसके बारे में भी एक चित्रकूट से मैटर आया था। कलेक्टर में अधिकारियों के साथ में डीएम ने बैठक वगैरह ये अपना की है कलेक्ट्रेट भवन में, तो अधिकारियों के साथ में डीएम का ये मीटिंग का एक फोटो भी आप देख रहे हैं। इस तरह से ये मैटर आया था। तो समय से खाद्यान्न मिले जिसके लिए बोला गया, क्योंकि बहुत जगह खाद्यान्न समय से नहीं मिल रहा है। कोशिश यही है कि सब जितना भी टोटल पिछला वाला था दिसंबर तक का वो सब पहुंचाया जा रहा है, धीरे धीरे करके जल्दी बांट दिया जाएगा, जनवरी से आपका समय से मिल जाए। लेकिन विभागीय कार्य है, ऐसे ही देखो ले लतीफी से होते रहेंगे। वो आगे देखेगा जिला कार्यक्रम अधिकारी जो प्रयागराज के इकतीस दिसंबर का उनका लेटर है, शायद पहले भी दिखा चुका हूं। आंगनबाड़ी केंद्र स्तर पर जो भी सामूहिक गतिविधियां हैं जो जनवरी, फरवरी और मार्च 2023 में मनाई जानी है उनके बारे में है। ऑल इंडिया ने बहुत पहले ही आप सबको लेटर और सारी चीजें ये बता रखी हैं, तो अगर आप लोग डेली रेगुलर बेस यानी डेली वाले हैं यानी रेगुलर वाले हैं वीडियो देखने वाले तो आपको पता होगा, अगर नहीं देखते हैं तो फिर ये आपकी कमी है। बाकी ऑल इंडिया ने निदेशालय वाले आदेश के आधार पर आपको सारी चीजें पहले ही क्लियर कर रखी हैं। अब ये देखो एक और मैटर था जो कि जिसमें लिखा हुआ है मिनी केंद्रों का नाम, संबंधित ग्राम पंचायत का नाम, यह है बाल विकास परियोजना कासगंज से एक लेटर टाइप का, जिसमें कि केंद्र संचालन का स्थान, प्राथमिक विद्यालय परिचय विभागीय वन जिसमें हो वो सब लिखना, सर्वे क्षेत्र के लाभार्थी लिखने हैं, पोषण ट्रैकर के अनुसार लाभार्थी लिखने हैं और केंद्र का कोड, पंजीकरण कोड वो लिखना है, सिस्टम कोड लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, कार्यकर्ता के हस्ताक्षर करने हैं, ऐसे के प्रारूप आया था। अभी कुछ बहनें पूछती रहती हैं कि भैया मिनी वाला जो है मेन केंद्र में बदलने को लेकर के आ, क्या सही है क्या नहीं है। भाई बिल्कुल सही है, लेटर मैंने दिखाया है। और उसके अलावा किसी को कहीं पर भी जो है इसके लिए पैसे नहीं देने हैं। अब भ्रष्टाचारी शुरू हो चुके हैं, काफी जगह से बहनों ने कहा कि हमारे वहां सुपरवाइजर पैसे मांग रही हैं, कहती हैं कि पैसा दो इतना इतना, बहुत ज्यादा पैसा, इतना पैसा दो और तब आपका जो है मिनी से मुख्य आंगनबाड़ी में का नाम दे दिया जाएगा। बताओ ये भ्रष्टाचारी है, किसी को एक चवन्नी नहीं देनी है। अगर आप मानक पूरा करती हैं, और समझ सुन लीजिए मेरी बात को, अगर आप मानक पूरा करती हैं तो आपको एक चवन्नी भी नहीं देनी है, और नहीं भी करती हैं तो फिर तब भी नहीं देनी है, यानी पैसा तो देना ही नहीं है। और अगर मांगा जाता है तो आप अपने वहां डीएम को इसके बारे में सूचित करें और सबूत भी रख लें जिस तरह से पैसे आपसे मांग की जाए, और फिर आप उनके ऊपर कार्रवाई करवाएं।
ये विभाग की जिम्मेदारी है कि उनको लिखित में देना है मिनी से मुख्य बनाने के लिए। अगर आपके वहां जनसंख्या जो है बढ़ गई, जो भी मानक है, तो जनसंख्या जाहिर सी बातें बढ़ी है, तो इस बारे में आपको ध्यान देना है, डीएम से शिकायत करनी है अगर पैसे की मांग होती है। अगर आसानी से चीजें हो रही तो कोई दिक्कत की बात नहीं, अगर नहीं तो डीएम से शिकायत करो। इधर बात करते हैं गीता पटेल बहन गोरखपुर से, जिनके द्वारा फोटो आई, और ये उषा देवी है जो कि हमीरपुर से आती है, उनके द्वारा एक फोटो आई। ऐसे कि बहन है कैलाशपति जो मऊ से आती है, और इनका बात करें तो मिथिलेश कुमारी जो कि जालौन से आती है, ऐसे ये सुधा है जो सिद्धार्थनगर से आती है, लास्ट में अर्सिया खातून जो कि कन्नौज से आती है। और आज के इस वाले वीडियो को यहीं तक रखेंगे और आपको शाम के वीडियो में हम आपको वो प्रारूप लेकर के जरूर आएंगे जो कि मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि बच्चे डिलीट विलीट करने को लेकर के एक वीडियो स्पेशल दे देंगे आप सबके लिए। धन्यवाद।